पैक्स चुनाव में अगर आप भी जो वोट डालना चाहते हैं तो आपको जो है सहकारिता विभाग के पोर्टल पे जाके जो है पैक्स मेंबर बनने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, ताकि आपका जो है पैक्स लिस्ट में नाम जुड़ सके। अगर आप पैक्स का सदस्य बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ऑनलाइन ही फॉर्म को भरना होगा। इससे आपके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। जब भी पैक्स का चुनाव होगा तो उसमें आप वोट डालेंगे। दूसरा, इसमें और भी बहुत सारे अलग अलग बेनिफिट्स होते हैं आपके, जैसे सीधे जो है किसान से जुड़ा हुआ मतलब चीजें होती है तो सहकारिता विभाग इसको रन करती है बिहार सरकार, तो उसके बहुत से बेनिफिट्स जो है बीच बीच में आते रहते। तो उससे अगर आप मेंबर हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं। बहुत सारी योजना का भी लाभ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है अगर आप पैक्स मेंबर हैं तो। चलिए जानते हैं इसके लिए कैसे आपको फॉर्म को भरना है अगर आप पैक्स में सदस्य बनना चाहते हैं। देखिए, इसके लिए इस पोर्टल पे आपको आना होगा और यहीं से आपको फॉर्म को भरना होगा। पहले आपको जो है कि या, नया यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड बनाना होगा। यूजर आईडी पासवर्ड बनाने के लिए आप यहाँ पे एक देखिए ऑप्शन मिलता है यूजर आईडी और पासवर्ड पाने के लिए यहाँ क्लिक करें। आप इस पे क्लिक करके यूजर आईडी पासवर्ड को प्राप्त करेंगे। फॉर्म भरने से पहले डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपको जो है ना एक फोटो लगेगा, हाफ फोटोग्राफ लगेगा 20 से 50 के के बीच, और एक सिग्नेचर आपका चाहिए। फॉर्म भरते समय अपलोड करना है। इसके बाद से एक कोई भी valid ID proof, ID proof में जैसे कि आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सब आपका लग सकता है। और एक निवास प्रमाण पत्र आपको होना चाहिए, जो भी आप जगह से बिलोंग करते हैं वहां का स्थायी निवास प्रमाण पत्र जो बनता है, ये सब जो है पीडीएफ में होना चाहिए, 400 केबी से कम होना चाहिए। तो फॉर्म भरने के लिए आपको जो है यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है यूजर आईडी पासवर्ड पाने के लिए, यहाँ क्लिक करें, या यहाँ पे भी एक ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। देखिए, रजिस्ट्रेशन कर देने के बाद से भी एक प्रोसेस होता है, वो भी मैं प्रोसेस आप लोगों को बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन जो है समझ में आ सके। अब यहाँ पे देखिए आपको बोला गया कि क्या आपकी उम्र 18 वर्ष हो चुकी है, आपको इसको टिक करना है। आप किसी दूसरे पैक्स के सदस्य नहीं है, इसको भी आपको टिक करना है। आप संबंधित पैक्स कार्य क्षेत्र के निवास करते हो, आपको ये टिक करना है। तो ये आपको जो है क्या करना है, जो है आपको टिक कर देना है, ठीक है ना। और यहाँ पे आपको जो है नेक्स्ट करना है। यहाँ पे एक चीज ऑप्शन दिया हुआ है कि आप एक रुपए सशुल्क और कम से कम दस रुपए का एक शेयर राशि जमा करने को तैयार है। आपको यहाँ पे पैक्स सदस्य बनने के लिए ग्यारह रुपए का शुल्क भी देना होता है। वहीं पे एस सी एस टी को मात्र एक रुपया सदस्य शुल्क सिर्फ देना होता है और जो हिस्सा की राशि होती है वो सरकार जो व्यय करती है, यानी उनको सिर्फ एक रुपया में सदस्यता मिलती है। यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए उनका चार्ज है तो ग्यारह रुपया जनरल ओबीसी को और एस सी एस टी को मात्र एक रुपया। तो इन सबको ठीक करके नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करते ही यहाँ पे आपका फॉर्म खुलेगा। सबसे पहले अपना जिला का नाम चूज करेंगे, उसके बाद से अनुमंडल आएगा, अनुमंडल चूज करेंगे, प्रखंड आएगा, प्रखंड चूज करेंगे, पैक्स आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा, यानी पंचायत का नाम होता है। आप एक तरह से अपना पंचायत यहाँ पैक्स जो भी है यहाँ पे चूज करेंगे। यहाँ पे राजस्व गांव, कौन से गांव से बिलोंग होता है आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे अपना पूरा नाम लिखेंगे, हिंदी में नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए आपका नाम दीपक है तो दीपक और यहाँ पे कुमार लिख दिए। अब यहाँ हिंदी में लिखना है तो दीपक स्पेस देंगे तो आपका हिंदी में लिख देता है, लेकिन अगर हिंदी में काम नहीं करता है तो कोई दिक्कत नहीं है। आप गूगल हिंदी इनपुट टूल का यूज करके आप यहाँ पे हिंदी में अपना नाम लिख सकते हैं। उस तरह से पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पिताजी का नाम हिंदी में, कोटि बताना है, आप सामान्य है, ओबीसी है, एस सी एस टी है, ईबीसी है। ईबीसी बिहार में जैसे ओबीसी दो भागों में बढ़ जाता है तो ईबीसी और बीसी इसको मान लीजिए आप, तो ये ये सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। जेंडर बताएंगे पुरुष स्त्री, ईमेल आईडी लिखेंगे और यहाँ मोबाइल नंबर और एक पासवर्ड बनाना है आपको। भविष्य में इसे याद रखना है ताकि पुनः जब आप लॉगिन करना चाहें तो उसे लॉगिन कर सके इसी पासवर्ड के थ्रू। तो पासवर्ड आप साफ सुथरा सही से बना लीजिएगा और याद रखने वाला पासवर्ड बनाइएगा। फॉर एग्जाम्पल आपका नाम मान लीजिए राजू है तो R A J U at the rate one two three ऐसे भी पासवर्ड आप बना सकते हैं। अब डिपेंड करता है कि आप क्या पासवर्ड रखना चाहते हैं, अपने अकॉर्डिंग कोई भी पासवर्ड रख लीजिएगा। फिर इस कैप्चा कोड को भर के रजिस्टर करना है। रजिस्टर करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे देखेंगे आपको एक यूजर आईडी मिल जाता है, एक पासवर्ड मिल जाता है। आप इसे नोट कर लेंगे, भविष्य में आपका ये काम आएगा। जब भी आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा ना, यही यूजर आईडी पासवर्ड आपका हमेशा यूज होने वाला है। अब क्या करेंगे, आप इसे प्रिंट कर लेंगे। अब आपको गो टू होम पेज पे आ जाना है, यहाँ गो होम का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप जो है होम पेज पे आएंगे और अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड लिख के बाकी के फॉर्म को प्रोसेस करेंगे। गो टू होम पे आने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना यूजर आईडी जो पासवर्ड आपने बनाया था वो पासवर्ड कैप्चा कोड भर के लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका वेलकम नाम आपका लिख देगा। यहाँ पे अब आपको जो है इस तरह से सदस्यता फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करके फॉर्म को भरेंगे। यहाँ सिफारिश भी भरना है, बैंक का विवरण देना है, अंतिम रूप फाइनलाइज करना है, आईडी प्रूफ और रेसिडेंसी प्रूफ आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो ये सारे स्टेप आपको बताते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए। फॉर्म भरने के बाद से आपको क्या करना होगा इसकी भी पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे ताकि आपका इजिली जो है लिस्ट में नाम जुड़ सके, आप पैक्स के मेंबर बन सके। अब इस पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से देखेंगे आपका ऑलरेडी फॉर्म यहाँ पे खुल जाएगा। अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे पूछ रहा है कि किसी अन्य पैक्स का सदस्य नहीं है, आपको यहाँ पे नहीं चूज करना है। आपका पेशा क्या है, नौकरी, व्यवसाय, खेती, मजदूरी क्या करते हैं, अन्य का भी ऑप्शन है, जो भी आप करते हैं यहाँ चूज करेंगे। इसकी वजह से आपके पास कितनी भूमि है एकड़ में बताना है और यहाँ पे उसी एकड़ को कन्वर्ट करके डिसमिल में बताना है। और शेयर की संख्या, कितना शेयर लेना चाहते हैं तो एक ही आएगा, आपको यहाँ पे ऑलरेडी चूजन रहेगा। यहाँ पे अपना वर्तमान पता, वार्ड नंबर, पिन कोड और यहाँ पे स्थायी पता अपना लिखना है। वर्तमान पता स्थायी पता अगर दोनों सेम है तो इसको पहले भर के और इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा, अलग है तो अलग अलग लिख सकते। वर्तमान मतलब होता है प्रेजेंट एड्रेस और स्थायी मतलब होता है परमानेंट एड्रेस। तो आप इस तरह से अपना जानकारी भरेंगे। नॉमिनी का आप क्या नाम रखना चाहते हैं, नॉमिनी का जन्मतिथि क्या है और नॉमिनी के संबंध क्या है, ब्रदर, फादर या अदर सन, वाइफ, इसमें से किसी का भी नाम आप जो है नॉमिनी में डाल सकते हैं, अपने भाई का, अपने पिताजी का, अपने बेटा का, अपने वाइफ का या अदर कोई है तो उनका भी आप यहाँ पे चूज करके डाल सकते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो पूछ रहा है कि नॉमिनी का व्यक्ति का पता, मतलब जो आप नॉमिनी का डिटेल्स यहाँ दे रहे हैं उसका एड्रेस क्या है, तो आप उसका एड्रेस यहाँ पे लिखेंगे, पता लिखना है, एड्रेस यहाँ पे हम लिख लेंगे। उसके बाद से इसको टिक करना है और यहाँ पे आपको सबमिट करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स आपका इस प्रकार से जो है शो कर देगा। अब आपको गो टू होम पे आ जाना है। गो टू होम पे आने के बाद से देखेंगे सदस्यता फॉर्म आपने भर दिया, यहाँ पे एक ग्रीन टिक हो जाएगा। अब आपको तस्वीर और हस्ताक्षर और जो भी दस्तावेज है उसको अपलोड करना है। तो आप तस्वीर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ 200 बाई 230 पिक्सल का 50 केबी से कम होना चाहिए, आप चूज करके अपडेट करेंगे। उस तरह से सिग्नेचर को आप अपना जो सिग्नेचर यहाँ पे अगर सिग्नेचर करते हो सिग्नेचर, अगर कोई सिग्नेचर नहीं करता है तो थंब भी लगा सकता है, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, अपलोड कर देंगे। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद से अब आपको यहाँ पे गो होम पे आ जाना है। अब यहाँ पे आपका होम पेज आ जाएगा। हस्ताक्षर सिग्नेचर यहाँ पे हो चुका है मेरा। अब यहाँ पे दस्तावेज अपलोड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको दस्तावेज के प्रकार में आप देखेंगे आधार कार्ड, डीएल, ईपिक, बहुत सारे ऑप्शन है, पैन कार्ड भी है। कोई भी एक आईडी प्रूफ आप चूज करके और उसको पीडीएफ में 400 के से कम होना चाहिए, आप यहाँ पे चूज करके सेव कर देंगे। अब यहाँ पे आवास से प्रमाण पत्र यानी आपको जो है आधार कार्ड या रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, आवास से मतलब प्रमाण पत्र में आधार कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं और निवास प्रमाण पत्र, मैं कहूंगा निवास प्रमाण पत्र आप बनवा लीजिएगा, 400 के भी से कम पीडीएफ में आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। निवास प्रमाण पत्र नहीं है, आप आधार कार्ड भी आप यहाँ अटैच कर सकते हैं एज अ रेसिडेंशियल प्रूफ के तौर पे, और उसको भी आप सेव कर देंगे। पीडीएफ में बनाना है, 400 के बी से कम होना चाहिए। पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करना है तो गूगल में जाएंगे, सर्च करेंगे ऑनलाइन पीडीएफ कन्वर्टर, कोई भी वेबसाइट आप ओपन कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको सिलेक्ट फाइल करना है। आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है, मान लीजिए आपका डॉक्यूमेंट्स है, इसको ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको जो है कन्वर्ट करेंगे, ये आपका पीडीएफ में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा और यहाँ पे ऑटोमेटिक ये डाउनलोड भी हो जाएगा। देखिए डाउनलोड हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको अपलोड कर लेना है। तो ऐसे आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर लीजिएगा और उसको से गो होम पे आ जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके जिससे आप होम पे आएंगे तो ये भी आपका ग्रीन हो चुका रहेगा। अब आपको सिफारिश रिकमेंडेशन वाला जो है डिटेल्स भरना, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको ना दो पैक्स मेंबर का जो है अनुशंसा करना है, मतलब पहले से जो पैक्स मेंबर हैं उनका जो है नाम, उनके पिताजी का नाम और उनका मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो आपको पहले क्या करना है, अपने एरिया में, अपने पंचायत में ये पता करना है कि दो पैक्स मेंबर कौन है जिनका नाम जो है लिस्ट में शामिल है। तो आप उन दोनों का जो है नाम और उन दोनों का जो है मोबाइल नंबर आप यहाँ पे एंटर करके सेव कर देंगे। सिफारिश भरने के बाद से फ्रेंड्स ये भी आपका ग्रीन हो जाएगा। अब आपको बैंक विवरण इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको अपना जो है बैंक का नाम ऐड करना है। तो किस बैंक में आपका अकाउंट है यहाँ पे आपको जो है देखने को मिलेगा। जो भी बैंक है आप यहाँ चुनाव करेंगे और उसका आईएफएससी कोड आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे हम यहाँ पे देखेंगे तो मैं यहाँ पे जो है एक आईएफएससी कोड लिखता हूँ और लिखते ही यहाँ पे जो है, अच्छा बोल रहा है कि आपने गलत जानकारी दिया आईएफएससी कोड। ये देखिए आईएफएससी कोड लिखते हैं, जैसे आप हटेंगे आपका जो है यहाँ पे ब्रांच नेम ऑटोमेटिक शो कर देगा और आपको यहाँ पे ब्रांच कोड लिखना होगा और यहाँ पे अकाउंट नंबर और बैंक का पासबुक आप यहाँ पे चूज कर लेंगे जेपीजी फॉर्मेट में, यहाँ इमेज में, और उसको आप यहाँ पे सेव कर देंगे। बैंक विवरण भरने के बाद से फ्रेंड्स आप देखेंगे आपका लास्ट स्टेप बच चुका है अंतिम यानी फाइनलाइज करने के लिए। आप इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ये फॉर्म मिलता है, आप इसे डाउनलोड करेंगे। जैसे आप इसको डाउनलोड करेंगे यहाँ पॉपअप आएगा, पॉपअप को आप अलाउ कर दीजिएगा और फिर आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ये फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। अब इसको क्या करना है, यहाँ पे अपना हस्ताक्षर करना है, ठीक है ना। ये फॉर्म आप क्या करेंगे, प्रिंट आउट निकालेंगे, यहाँ पे आपका हस्ताक्षर करेंगे और यहाँ जिनका आपने अनुशंसा करवाया हुआ है, मतलब जो दो पैक्स मेंबर है उनका जो है दोनों बॉक्स में हस्ताक्षर करवाएंगे और यहाँ आपका जो है इस तरह से यहाँ से फाड़ने का ऑप्शन दिया हुआ है, ये आपको यहाँ से फाड़ लेना है। यहाँ लिखा हुआ है दिनांक यहाँ लिख देंगे और यहाँ पे सिग्नेचर विथ यहाँ पे रिसीवर। अब क्या करेंगे, इसको जो है आपको क्या करना है, दोबारा से अपलोड करना है और यहाँ पे अपना हस्ताक्षर फिर से करेंगे, अंदर बॉक्स में हस्ताक्षर करना है यहाँ पे, ठीक है ना। और इसको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे पीडीएफ के रूप में 400 केबी से कम यहाँ पे क्या करेंगे, चूज करके यहाँ पे अपलोड मेंबर फॉर्म फाइव पे क्लिक करके आप अपलोड कर देंगे। तो इसको जैसे आप अपलोड कर देंगे उसके बाद से आपका जो है फॉर्म जो है सबमिट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप फॉर्म को सबमिट कर देंगे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है पत्रांक पांच जो है अपलोड कर दिया है, आप यहाँ भी यहाँ पे अपलोड कर देंगे। अब यहाँ पे आपको गेट ओटीपी फॉर फाइनलाइजेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पे तुरंत ओटीपी आएगा, ओटीपी को लिखेंगे, सबमिट करेंगे, आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। फॉर्म फाइनल सबमिट होने के बाद से फ्रेंड्स आपका ये जो फॉर्म फाइव निकला है इसको आपको ले जाके पैक्स ऑफिस पे जमा करना होगा। जी हाँ दोस्तों, देखिए यहाँ पे फाइनलाइज में बताया गया कि प्रपत्र पांच और घोषणा पत्र प्रिंट कर लें और एआरसीएस ऑफिस में जमा कराएं। हर एक पंचायत में ये ऑफिस आपको देखने को मिलता है, इसको ले जाके आप वहां पे क्या करेंगे, जमा कर देंगे। इसके अलावा अपना आधार कार्ड इसको आपको ले जाकर वहां पे जमा करना होगा। जमा करने के बाद से फ्रेंड्स वहां पे कुछ शुल्क लगता है। अगर आप एस सी से रहेंगे तो एक रुपया, अगर आप जो है जनरल ओबीसी से रहेंगे, ईडब्ल्यू से रहेंगे तो आपको ग्यारह रुपये का जो है शुल्क वहां पे देना होगा। देखिए यहाँ पे जो है ये नोटिफिकेशन में ऑलरेडी लिखा हुआ है कि आपको जो है यहाँ पे आवेदन स्वीकार एवं डीम्ड सदस्य की स्थिति में आवेदन को सदस्यता शुल्क एवं एक शेयर की राशि दस रुपए यानी कुल जो है ग्यारह रुपए आपको यहाँ पे देना होगा, तो आपका यहाँ पे सदस्यता यहाँ पे ले ली जाएगी। अब जब आप ऑनलाइन आवेदन कर देंगे ना तो पैक्स के द्वारा आवेदन प्राप्ति के पंद्रह दिन के अंदर अंदर जो है सदस्यता आवेदन पर निर्णय यहाँ पे लिया जाएगा और पंद्रह दिन के अंदर जो है आपको यहाँ पे जो है क्या किया जाएगा, पैक्स मेंबर बना लिया जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रहे पैक्स ऑफिस पे जाके आपको जो फॉर्म जमा करना होगा और वहां पे जो ग्यारह रुपए का शुल्क है वो आपको वहां पे देना होगा, तब जाके आपका जो है मेंबर यहाँ पे बनने वाला, वरना ये जो फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे कि आपको पैक्स सदस्य बनने में क्या आपको फायदे मिलते हैं, तो यहाँ पे केसीसी, धान गेहूं अधिप्राप्ति और जो भी समर्थन मूल्य होता है, खाद एवं बीज जो फसल होता है वो क्षतिपूर्ति जो होता है वो सब आपको जो है लाभ जो है आसानी से मिल जाता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि हमने सहकारिता विभाग के द्वारा जो योजना चलाई जाती है फसल सहायता बीमा योजना, क्यों नहीं मिलता है? कहीं ना कहीं आप जो है पैक्स के सदस्य नहीं होते हैं, जिसकी वजह से वेरिफिकेशन में आपका फॉर्म छंट जाता होगा। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। जन साधारण से अपील है कि जो व्यक्ति पैक्स सदस्य बनना चाहते हैं वे सदस्यता संबंधित पोर्टल का उपयोग कर पैक्स सदस्य बन सकते हैं। उपयुक्त संबंध में विभाग, प्रखंड या पैक्स स्तर पर निम्नलिखित रूप से प्रशिक्षण सह जागरूकता कार्यक्रम निर्धारित है। ये फ्रेंड जो है आप देख सकते हैं सारी जो है इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिया हुआ है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए इनका एक टोल फ्री नंबर है, इस टोल फ्री नंबर पे आप जो है बात कर सकते हैं और, और भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है और आप जानना चाहते हैं कि आपके आवेदन की स्थिति क्या है तो यहाँ पे देखेंगे होम वाले बटन पे ही जहां से आपने फॉर्म फिलअप किया, चेक स्टेटस का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे रजिस्टर नंबर लिखेंगे, व्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका दिखा देगा कि फॉर्म वेरीफाई हुआ कि नहीं हुआ, रिजेक्ट हो गया या बन गया तो मेंबर में नाम जुड़ गया कि नहीं जुड़ा, सारा डिटेल्स यहाँ पे आपका शो कर देता है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा और उन सभी किसान भाइयों को जरूर शेयर करेगा जो पैक्स में अपना नाम जुड़वाना चाहते हैं। आशा करता हूँ सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। Thank you for watching friends, जय हिंद।